तो आज हम बात करने वाले हैं 2017 में आई मूवी होस्टाइल के बारे में होस्टाइल का मतलब होता है शत्रू या दिश्मन तो मूवी की कहानी में हम जानेंगे कि कौन किसका शत्रू है तो हब बात करते हैं इस मूवी की कहानी की जिसमें पूरी दुनिया बर्बाद है और किस चीज़ ने इससे बर्बाद किया है इस कहानी में हम देखेंगे तो हर मूवी की तरह कुछ लोग इस बर्बादी को जेल कर जिन्दा बचे हुए हैं और इनी में से एक है जूलियट जिसके ओपर ये पूरी मूवी बेस्ट है तो पहले हम जूलियट की अभी के कंडिशन को जान लेते हैं जैसे की वो अभी एक 36 लोगों के ग्रुप के साथ रहती है और उसका काम है उन सब के लिए डेली यूज में आने वाली चीज़ों को ढूनना इसलिए वो अपने बेस से बाहर अपनी एक वैन से सामान ढूनने के लिए निकल जाती है उसके वैन में कुछ हतियारों के साथ उसके पती जैक की फोटो भी है जैक महाशे के बारे में आगे जानेंगे अब रास्ते में जूलियट को कुछ खाली पुरानी खराब हुई कार्स मिलती है जिन में से वो काम की चीज़े निकलने के बाद आगे बढ़ती है थोड़ा और भटकने के बाद वो एक खाली बरबाद हुई एक गैस स्टेशन पर पहुशती है और वो साब्धानी के साथ हाथ में गन लिया अंदर जाती है वो स्टेशन उसे सेफ लगता है तो जूलियट वहाँ थोड़ा रेस्ट करने लगती है पर तबी उसे एटिक से किसी के गुरानी की आवाज आती है जिसे सुनकर वो डर तो गई थी पर बिना घबराए वो वहाँ से निकल जाती है अब वो अपने रेडियो से बेस में बात करती है जिससे हमें पता चलता है कि वो creature जो उस attic में था वो दिन में बाहर नहीं निकलते और Juliet का कमांडर उसे अपना काम करने को बोलता है और खत्रों में ना पढ़ने का ग्यान देता है अब जूलियट को जादा सामान नहीं मिला था और उसकी बैटरी भी खत्म होने वाली थी इसलिए वो अपने बेस जल्दी पहुशने के लिए एक शॉर्टकट लेती है अब स्लेशर्स और एपोकलिप्स मूवी का एतिहास कवा है जिसने शॉर्टकट लिया वो मरेगा तो देखते हैं जूलियट जी के साथ अब आगे क्या होगा तो थोड़ी दूर ड्राइफ करने पर उसे एक वैन दिखाई देती है सप्लाइस कम होने की वज़ा से वो उस वैन में काम करने की चीज़े ढूंडने जाती है तो उसे वैन के बाहर एक गायल बूड़ा आदमी मिलता है वो जूलियट को उसे मारने के लिए बोलता है और बताता है कि उस पर रात में उन क्रियेचर्स ने हमला किया था जिसकी वज़ा से वो इस हालत में है और बूड़े आदमी ने उस क्रियेचर को उसकी ही वैन में बंद कर रखा है पर जूलियट उस आदमी को मार कर अपने गोली बरबाद नहीं करना चाती थी इसलिए वो वैन में चाकर उस क्रीचर से लड़कर उसे मार देती है अब वो बाहर आती है तो वो आदमी मर चुका था तो जूलियर्ट सप्लाइस लेकर अपनी वैन से बेस की ओर निकल जाती है अभी जो उसने किया उससे उसका काफी टाइम चला गया था और रात होने ही वाली थी उससे और हमें अब दोनों को पता चलता है कि रात में वो क्रीचर सप्लाइस के लिए निकलते हैं तो जूलियर्ट उनका सप्लाइ ना बने इसलिए स्पीर थोड़ी तेज करके बेस की ओर जाने लगती है अब उसका ध्यान उसकी और उसके पती की फोटो पर पड़ता है और अचानक हवासी वो फोटो ओड़कर वैन के बाहर चली जाती है जिससे जूलियर्ट का ध्यान बटकता है और उसकी वैन अनबैलंस डो कर पलट जाती है हम अभी तक जूलियर्ट के प्रिजन लाइफ के बारे में जान रहे थी पर अब एपोकलिप्स के पहले उसकी लाइफ कैसी थी उसके बारे में जानेंगे क्योंकि मुवी के बीचों बीच में जूलियट के पास्ट को अचानक दिखाया जाने लगता है जो कि काफी खराब लगता है अब हम जूलियट को उसके पास्ट में एक आर्ट गैलरी में देखते हैं जो कि बस वहाँ पर फ्री का खाना और शराब पीने आई है और उसे painting's के बारे में तो कोई ग्यान ही नहीं है ना उसके बारे में उसके कोई दलकस्पी है तब ही उसके पास उस art gallery का मालिक जैक आकर उससे पूछता है कि क्या उससे bakeyan पसंद है तो जूलियट उससे बताती है कि वो vegetarian है जैक एक painter फैंसिस बिकेन की पेंटिंग के बारे में उससे पूछ रहा था पर जूलियट को उस पेंटर के बारे में नहीं पता होता इसलिए उसका जैक के सामने मजाग हो जाता है और वह वहां से निकलने लगती है जैक भी समझ गया था कि जूलियट को पेंटिंग के बारे में कुछ भी नहीं पताा बाहर बारिश रही थी इसलिए जूलुइट इस आर्ड अधारी में आई थी तो बारिश पल्प जुलूद को बोलता है तो उसका उससे मिलना लां उसकी किस्मत मैं च्रुषवास को मिश्वास नहीं वह संचती है किач슬क वी राह laughed को देखने को बोलता है अब सुबा होने पर जैक जुलियट को अपने घर लाता हैं उसके घर को देखकर जुलियट शौक ती क्योंकि जैक बहुत सादा अमीर है और दूसरी तरफ वो बहुत करीब अब दोनों उपने बारे कर वहां से चली जाती है कुछ दिनों के बाद जैक एक रेस्ट्रो में जूलियट को एक बूड़े आत्मी के साथ देखता है उनका पीछा करने पर जैक को पता चलता है कि जूलियट यह सब पैसों के लिए कर रही है जैक उसका पीछा करते हुए उसके घर तक आ जाता है जहा जेक गर में आकर जूलियट की मदद करने को बोलता है जूलियट जैक को भला बुरा बोल कर उसे वहां से ब्सद्द करके भगा दीती है अब एक दिन जब उसे घर से भगा दिया था तो वह घायल होकर जैक के पास आकर अपनी हालत बताती है जैक उसका बहुत अच्छे से लगता है जूलियट को ड्रक्स की आदत थी पर वो अगले दिन ड्रक्स लेने वापस उस जगा जा रही थी पर उसे जैक जबर दस्ती रोपता है और जूलियट कुस्से में जैक की घर की चीज़े तोड़ने लगी थी जैक ये सब उसकी ही भलाई के लिए कर रहा था जिसका हैसाद जूलियट को बात में होता है जैक शेहर की थोड़ा बाहर एक बड़ा सगर लेता है जिससे जूलियट ड्रक्स दूर रह सके और हमिया समझ पाते हैं कि जैक जूलियट से प्यार करता है और कुस दिनो बाद जूलियट की तरफ से तो ऐसा कुछ भी नहीं था ना ही वो उसे कोई खास response दे रही थी अब दोनों वहां खुशी खुशी रहने लगते हैं और कुछ दिनों बाद जूलियट जैक को अपनी प्रेगनेंसी की न्यूस देती है जिससे वो दोनों बहुत ही जादा खुश थे पर डिलीवरी की वक्त उनका बच्चा मरा हुआ पैदा हो और वो वापस से उस नशे में डोब गई थी नशे करके वो रात भर शहर में घुमती थी जिससे जैक खुद परिशान और दुखी होने के बाद भी जूलियट को ढूंड कर हर रोज घर लाता था पर एक दिन जूलियट जैक को ही उसकी बच्चे की मौत का सिमेदार बताने लगी जिससे जैक उससा होकर कार से निकल कर ट्रेन पकरने सब भी की और चला गया था अब जूलियट वापस बार में आकर रिंग कर रही थी काफी देर से उसे जैक का कॉल आ रहा था जिससे वो इकनोर कर रही थी तब ही उसे टीवी पर एक निउस दिखती है जिसमें वो बग चालिस लोग मारे जा चुके हैं वो घबरा कर जैक का कॉल उठाती है जैसे किसी और सक्ष ने किया था वैल तो वो जूलियट को बताता है कि जैक जिन्दा है पर उसकी हालत बहुत खराब है भाग कर जूलियट हास्पिटल पहुशती है तो जैक उसे जिन्दा मिलता ह पर वो पूरी तरह से आइसोलेटिड था और वो कुछ बोल भी नहीं पा रहा था जूलियट को पूरा यकीन था कि जैक ठीक हो जाएगा इस हालत में भी वो जैक जूलियट से प्यार करता था जब अगले दिन जूलियट जैक के वाट में आती है तो जैक वहाँ था ही नहीं जैक की देथ हो चुकी थी और उसकी बाड़ी को हॉस्पिटल वालों नहीं कहीं दफना दिया बिना किसी को बताए क्योंकि वो कैमिकल से संक्रमित था अब जैक की मौत पर जूलियट फूट फूट कर रोने लगती है जब वो जिन्दा था तो उसे जैक और उसके प्यार की कोई कदर ही नहीं थी अब उसकी जाने के बार जूलियट को एहसास होता है कि जैक उसके लिए किसी फरिश्टे के जैसा था और तब से लेकर आज तक वो जैक की यादों और अच्छायों के सहारे ही सिंदा है तो ये था जूलियट का पास्ट तो अब हम जानते हैं कि प्रेजन्ट में वैन पलटने की बात क्या हुआ अब रात में जूलियट को होश आता है तो वो देखती है कि उसका एक पैर तूट चुका है और उसका तूटा हुआ पैर उसे की वैन के नीचे फसा हुआ है अगल बगल देखने पर उसे वैन के बाहर गन मिलती है जिसे वो एक जुगार बना कर अपनी ओर खीचती है पर उसकी किस्मत उतनी अच्छी कहां उसका वो जुगार काम नहीं आता तो अपनी फसे हुए टांग को जैसे तैसे करके वो स्वैन के नीचे से निकालती है इन सबसे उसके पैर की हड़ी बाहर आ गई थी तो वो इस जगापर अलकोहर डाल कर उसे हड़ी पर जोर से मार कर उसे वापस अंदर करती है जिसमें उसकी बहुत चीखे निकरती है पर उसकी चीखे उसके दर्द के आगे मामुली थी तो अब वो अपने पैर पर कुछ कपड़ा बान कर उसे जितना अच्छे से हो सके बैंड़िज करती है और एडियो की मदद से वो अपने बेश से संपर्ख करने की कोशिश करने लगती है पर उसका संपर्ख उनसे होता ही नहीं है तो अब वो और भी जादा पैनिक करने लगती है उसकी चीखे सुनकर एक क्रियेचर भी वहाँ आ चुका था उस क्रियेचर के होने का एसास जूलियट को भी होता है और वो जल्दी से अपना गन उठा कर अंदर वैन में आती है हम उस क्रियेचर की टांगो को देख पाते हैं जो कि हमें इनसानों जैसी ही लग रही थी पर बहुत पतली थी वो क्रियेचर वहाँ से जाने लगता है तभी जूलियट की रेडियो पर उसके बेश से किसी का जवाब आता है और वो जल्दी से उस रेडियो को बन कर देती है पर क्रियेचर ने उस रेडियो की आवाज को सुन लिया था और वो वैन की तरफ वापस आने लगा था तो जूलियट रेडियो को आन करके वैन के बाहर फेक देती है वो creature रेडियो पर पहुँच कर उसे उठा कर वहां से कहीं दूर फेक के चला जाता है अब जूलियट वैल में से कुछ stick lights निकाल कर वैन के बाहर आती है और उस रेडियो को ढून लेती है पर वो भी अब उस creature की नजर में आ गई थी और यहां हम उस creature के face को भी देख पाते हैं चोकि हम इनसानों की तरह ही थी और शायद उस chemical की वज़ा से थोड़ी डिकमपोस से अजीब सी हो गई थी चूलियट उससे बचने के लिए भाग कर वापस वैन में आती है और सामने gun point कर उस creature के सामने आने का wait करने लगती है पर वो creature उसके पीछे से आकर उसे पकड़ लेता है और वो उससे बचने के लिए वैन का ऐसे लेटर दबा कर रेज देती है जिससे वो creature वाँ से भाग जाता है यहां हम दो चीस समझते हैं पहली कि उन creatures को थोड़ा कम दिखता है पर वो smart है और दूसरा कि उन्हें आवास पसंद नहीं चूलियट अभी भी चौकरना थी और तब ही वो creature उसके पास वापस आता है जिससे चूलियट कोली मार कर भगा दीती है हम नोटिस कर पाते हैं कि वो creature या तो चूलियट को मारना नहीं चाहता या पिर वो बहुत जादा लेजी है चूलियट की दुबारा रेडियो ट्राइ करने पर उसे बेस से रिपलाई आने लगा था और वो उसे वैन में लगे ट्रैकर को आन करने को बोलते हैं जिससे वो चौपर लेकर उसे रेस्क्यू करने वहाँ पर आ जाएंगे चूलियट वैन का ट्रैकर आन कर देती है और उस क्रेचर से वो बचने की पूरी कोशिश कर रही थी अब उसके बेस वाले बताते हैं कि उन्होंने उसे लोकेट कर लिया है और वो उसे बचाने आ रहे हैं इतने में ही उस क्रेचर ने वैन के सामने का शीशा हटा लिया था अब वो चूलियट की तरफ बढ़ने लगा था चूलियट अपनी समझतारी दिखा उसके पास आने से पहले वैन की लाइट सौन कर दीती है जिसे देख वो क्रेचर वहां से भाग जाता है क्योंकि उन्हें रोशनी पसंद नहीं इसलिए वो दिन में भी बहार नहीं निकलते जूलियट वापस अपने बेस वालों से बात करती है उसे पता चलता है कि वो अब उसके पास नहीं आ रहे हैं क्योंकि वो डेंजर जोन में है और अगर वो सुबह तक जिन्दा बची तो उसे लेने वो आएंगे मतलब जिन के लिए वो सप्लाइस लेने आई थी उन्होंने जूलियट को मरने के लिए वहीं पर छोड़ दिया था अब ऐसे में तो किसी भी इनसान की हिम्मर तूट जाए तो जूलियट भी उम्मीद खोकर शांत वैन में बैठी थी तब ही उसे एक कार की आवास सुनाई देती है और वो उन्हें हौन बजा कर अपने पास बुला लेती है पर वो लोग लुटेरे थे और उन में से एक जूलियट को मारने की कोशिश करता है जिसे वो क्रियेचर मार देता है अब क्रियेचर को वहां देख उस लुटेरे की साथ ही वहां से भाग जाते हैं और हम समझ पाते हैं कि उस क्रियेचर ने जूलियट की जान उन लुटेरों से बचाई पर ये बाद जूलियट को समझ नहीं आती और वो उस क्रियेचर को उस लुटेरे को खाते देखकर उस क्रियेचर के हाथों से मरने से अच्छा वो सुसाइट करने का फैसला करती है पर वो खुद को गोली नहीं मार पाती और उस क्रियेचर से लड़ने का फैसला करती है तो अ creature बच जाता है और तभी वह creature जूलियट की पास आकर उसे उठाकर दूर फेक देता है अब वह creature उसकी और दुबारा बढ़ने लगा था जिसे इस बार जूलियट उस creature को शूट कर देती है और वह creature नीचे गिरकर मढने लगा था तो अब जूलियट भी रिलाक्स होकर वहीं पर लेट जाती है क्योंकि सुभा होने ही वाली थी और हम देख पाते हैं कि वह क्रियेचर भी अभी तक मरा नहीं है वह धीरे धीरे जूलियट की तरफ बढ़ रहा है और उसे अपनी करीब आता देख जूलियट उसे शूट करती है पर कन की कोलियां खत्म हो गई थी कन रिलो जूलियट के पास आकर उसे ऐसास दिलाने की कोशिश कर रहा था कि वह जैक है इसलिए कई मौके मिलने के बावसूत भी उसने जूलियट को नहीं मारा अब जूलियट को जैक की वह दो बाते याद आती हैं अगर उसे पहले याद आ गई होती तो जैक इस कंडिशन में नही देती है और यह मूवी यहीं पर एंड हो जाती है सो काई जगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार एंड चाचा बाई बाई